सुसारी में लगबग तीन पीडी से निवासरत आदिवासी ब्रहमन और लोहार समाच के दस परिवारों को राजे सोई भाग द्वारा अचानक घर खाली करने का नोटिस दिये जाने के विरोध में मुख्य मंत्री के नाम एक ग्यापन नायत पिसिलदार गणपट डावर को द दखल के जाने वाले सभी परिवारों का पूर्ण सहीओ करने की बात कही है कुक्षी से जावेद पटेल की रिपोर्ट स्पेश नहीं किया है और नाहीं किसी के द्वारा इनको पट्टी दिये गए प्रधान मंत्री आवास की राशी भी डली है दो किस्तर पर पंचायत का मामला है उस पर मैं जाच करके मैं आपको आपको यह संग्यान में कब आया कि वह साज की भूमी पर उन लोगों ने कबज आदिवासी परिवार लोहर परिवार और बहमट परिवार के लोग इस जगा पे निवासित हैं एक तरफ मत्रदेश के मुख्य मंत्री कह रहे हैं कि जो आप सरकारी जमीन पर लंबे समय से लोग रह रहे हैं उनको पट्टे दिये जाए और दूसरी तरफ कुक्षी विदान सबा के प्रशास्निक अमला नोटिस चस्पा करता है इनके परिवारों को कि आप मकान खाली करिये नियो तो आपका मकान तोड़ दिया जाएगा मैं इस तरह की करवाई का घोर विरोत कर रहा हूं और हम इन परिवारों के साथ में हैं मैंने मानिय मुख्य मंत्री जी को भी क दिवासी महिला जिसका बेटा नहीं है बेटी की साधी यहां से करी अब बेटी यहां पर उनके सेवा कर रही है अब असी वर्स जो है सुसारी का है जो सास्की भूमी बता कर रहे हैं सासन जो है इनको परिवारों को जो ब्रह्मन परिवार है विगत 90 वर्सों से यहां पर न निवास करते हा रही और सारे दस्तावेजों में जितने भी सास की दस्तावेज उपलब्द है उसमें सासन द्वारा इनको इनके नाम सब चड़े हुए हैं उसके उपरांत अब पता निक क्यों ये काम किया जा रहा है गरीब ढामणों को वहां से निश्काजित करने के लिए अब एक इनकी और से संबंस जारी हुआ है और बताया गया है कि तीन-चार रोज में जमीन खाली कराई जाए परंतो ऐसा कुछ भी नहीं ये तो मालिकाना हक के उसमें रह रह रहे हैं इनके सारे रेकार्ड दस्तावेज सब बता रहे हैं तो सासन से हम ग्यापन दिने आए ह जो इन पर संबंस निकले हैं जारी किये हैं उनको सारे संबंद जो है उनको निरस्त किया जाए और इन गरीबों के साथ सासन आज गराम में समाज और लोहा समाज द्वारा गराम सुसारी इस्तित नायब नयालई नयाब तेसल दा निसापूर्ट कर जो आदेस पारिक्या ग सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुले